Hello friend, it's me Sameer Khwaja और आज इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कैसे हम यूएसबी के ज़रिए अटैक परफॉर्म कर सकते हैं। अटैक से मेरा मतलब ये है कि जितने भी पासवर्ड्स है क्रोम के ऊपर, ब्राउज किसी भी ब्राउज़र पे, क्रोम पे, फायरफॉक्स पे, ओपेरा पे, जो यूज़र ने सेव पासवर्ड किए हुए हैं, यानी उनके फेसबुक के पासवर्ड, उनकी जीमेल की आईडी के पासवर्ड, या तो उन्होंने अपना वाईफाई जैसे कनेक्ट किया हुआ है, मैंने वाईफाई ये कनेक्ट किया है, तो इसके ऊपर जो पासवर्ड इन्होंने डाला था पहले वो सेव हो गया था, तो वो और डिफरेंट बहुत सारे पासवर्ड जो पीसी में हमारे पास इंपॉर्टेंट होते हैं वो सारे पासवर्ड मैं यहाँ पे कैप्चर कर लूँगा सिंपल अपनी यूएसबी के ज़रिए। सही है। तो ये यूएसबी में आप अपनी फ़ाइल डाल के किसी भी पीसी के ऊपर इसको रन कर सकते हो और वो वहाँ पे उस पीसी के पे अटैक परफॉर्म करके उनके जितने भी पासवर्ड है उसको कैप्चर कर सकता है। तो ये मेरे पास फाइल है Hacking टूल्स के नाम से, तो इसके अंदर ये सारी चीज़ें हैं। इसका मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से आके इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हो और फिर इसके बाद मेरे स्टेप्स को फॉलो कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको किया है एक्सट्रैक्ट हेयर, तो यहाँ पे ये फाइल मेरे पास एक्सट्रैक्ट हो गई है फोल्डर, और इसमें टोटल 14 तरह के अटैक्स है, जिसके जो जिसमें क्रोम की हिस्ट्री व्यू करना, क्रोम के पासवर्ड व्यू करना और फायरफॉक्स के पासवर्ड व्यू करना, इसके अलावा ओपेरा के पासवर्ड और कुछ वायरलेस की पासवर्ड, ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो कि हर पीसी के अंदर कहीं ना कहीं मौजूद होते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, हमने एक लॉन्च फाइल बनाई है। ये लॉन्च फाइल है, इसको बनाना बहुत आसान है। आप नोटपैड खोल के इसके ऊपर इंस्ट्रक्शन डाल के इसको सेव करके डॉट बैट यानी बी ए टी एक्सटेंशन से आपको सेव करनी होगी। और यहाँ पे एक फोल्डर मौजूद है जो कि अभी एम्प्टी है, पर जैसे ही मैं लॉन्च फाइल रन करूँगा तो इस फोल्डर के अंदर कुछ टेक्स्ट फाइल क्रिएट हो जाएगी। ये क्यों होगी? क्योंकि ये टेक्स्ट फाइल मैंने मैप की हुई है इस एग्जीक्यूटेबल फाइल से। अगर मैं इसको एडिट करके दिखाऊँ आपको तो यहाँ पे स्टार्ट लिखा हुआ है और फिर इसके बाद जो ई एक्स जी जो है यहाँ पे समझो, जैसे कि क्रोम व्यू, इसका ये इस, इसको स्टार्ट करेगा और फिर इसका जो टेक्स्ट होगा जो हमने कैप्चर किया है वो फोल्डर के अंदर इस नाम से सेव कर देगा, यानी Chrome view dot T X T. तो ये फोल्डर हमारे पास इस टेक्स्ट फाइल को कैप्चर कर लेगा और फिर आप यूएसबी निकाल के अपने पीसी में जाके इस फाइल को देख सकते हैं। तो ये टोटल 14 मैंने इंस्ट्रक्शन स्टेटमेंट्स लिखी है जो कि रन होगी जैसे हम लॉन्च फाइल स्टार्ट करेंगे। Windows 7, मैं Windows 10 मशीन यूज़ कर रहा हूँ। अगर Windows 7 आप यूज़ करते हो तो यहाँ पे आप ऑटो रन भी एक बना सकते हो, जिसको बनाना बहुत सिंपल है। आप सिंपल ऑटो रन लिख के ओपन लिख के इज इक्वल टू करके लॉन्च का नाम लिख सकते हो और उस फाइल को I N F dot I N F से सेव करवा सकते हो। क्योंकि Windows 10 यूज़ कर रहा हूँ तो इसमें ये सपोर्ट नहीं करता, तो आपको मैनुअली जाके लॉन्च फाइल को क्लिक करना होगा। तो अगर मैं लॉन्च फाइल को क्लिक करता हूँ तो मैं देख सकता हूँ कि मेरे से कुछ परमिशन मांग रहा है और मैंने सबको एक्सेप्ट कर लिया। तो यहाँ पे फोल्डर के अंदर ये कुछ फाइल्स, टेक्स्ट फाइल मुझे नज़र आ रही है जिसके अंदर मेरे आईडी और पासवर्ड कैप्चर हो गए हैं। अगर मैं आपको वायरलेस की खोल के दिखाऊं तो मेरे आपको जैसे दिखाया था कि मेरे पास ये वाईफाई कनेक्ट है और इस वाईफाई का नाम और इसका पासवर्ड मेरे पास कैप्चर हो गया।
इसके अलावा अगर मैं क्रोम की व्यू हिस्ट्री दिखाऊं तो मेरे पास ये सारी क्रोम, क्रोम की व्यू हिस्ट्री जो कि स्टार्ट से लेके अभी तक वो सारी मेरे पास कैप्चर हो गई है कि मैं देख सकता हूँ मैं कौन-कौन सी साइट पे विज़िट किया था और मैंने कौन-कौन सी वेबसाइट खोली थी। इसके अलावा मेरे पास क्रोम के पासवर्ड्स है जो कि ब्लर हो जाएगा। ये क्रोम के पासवर्ड मैंने यहाँ पे कैप्चर कर लिए, जिसके अंदर मेरे पास आ, उसका यू आर एल एड्रेस और फील्ड यानी ईमेल एड्रेस और पासवर्ड जो भी मैंने डाला था वो सब यहाँ पे कैप्चर हो गया है। इसके अलावा अगर मैं आपको देख दिखाऊं तो नेट के पासवर्ड, अगर आ, जो मैंने नेट के पासवर्ड है टोटल वो सारे कैप्चर हो गए हैं। और अगर मैं फायरफॉक्स दिखाऊं तो फायरफॉक्स के पासवर्ड कैप्चर हो गए। तो जितने भी ब्राउज़र अगर मैंने यूज़ किए तो वो कैप्चर हो गए। जैसे ओपेरा मिनी मेरे पास इंस्टॉल नहीं है तो उसके पासवर्ड कोई भी कैप्चर नहीं हुआ। तो इस तरीके से आप ये अटैक जनरेट कर सकते हो और अपनी यूएसबी फिर रिमूव करके आ, इसको आ, आराम से अपने दूसरे पीसी के ऊपर इसको व्यू कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही। Thank you guys for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा ये वीडियो देखिए और इस अटैक को परफॉर्म करके।